Q16, mean of the distribution is 25, find out the missing frequency, class interval है, 0 to 10, 10 to 20, 20 to 30, 30 to 40, 40 to 50, 50 to 60 frequency भी गई है, 3, 7, 26, यहां Q1 बार एक्स की वाली दी है, 25, class interval है, 0 to 10, 10 to 20, 20 to 30, 30 to 40, 40 to 50, 50 to 60, एक्स की वाली निकालने की लिए, 0 plus 10 divided by 2, 10 plus 20 divided by 2, 20 plus 30 divided by 2, ऐसा कर की हम, मिर वाली आने एक्स की वाली निकालने की लिए, frequency की वाली दी गई है, और यहां पर, जहां पर question mark दिया हुआ है, उसको हम Y माल लेंगे, अब F का total करने पर N की वाली मिल जाएगी है, हमे, Y को as it is लिख देंगे, और total digit को add कर लेंगे, okay, F और X का multiply करने पर F X की वाल जाएगी, 5 into 3 is equal to 15, ऐसा करने पर summation F X मिल जाएगा, और 45 Y को हम लोग as it is लिख देंगे, add करके, total number में, okay, bar X की वाली में, summation, bar X is equal to होता है, summation F X divided by N, bar X की वाली हमें question में दी गई है, जो की 25 है, summation F X की वाली है, 1885 प्लस 45 Y, और N की वाली है, 37 प्लस Y, अब हम इसे equal की opposite side में लेके जाएगे, तो यह divide हो रहा है, तो यहाँ पर यह multiply हो जागा, आसा पूरा solve करने पर हमें Y की वैली में जागे, Y की वैली में जागे, total 2, question number 15, if the mean of the following distribution is 47.95, mean याने की bar X की वैली दी गई है, find the unknown frequency, याने की A की जागा, यह जो frequency में दिया हुआ है, A, इसका value हमें find out करना है, okay, class interval हम ले लेंगे, 10 to 25, 55 का reference है, देखो, sorry, 15 का reference है, 10 to 25, 25 to 40, 40 to 55, 55 to 70, 70 to 85, per 85 to 100, mid value है, X की value निकालने के लिए हम, class interval के दोनों डिजट को अट कर देंगे, और 2 से दिवाइड कर देंगे, for example, 10 plus 25 is equal to हो जाएगा, 35, 35 को 2 से दिवाइड करने पया जाएगा, 17.5, ऐसा करके हम X की वैली निकाल देंगे, okay, frequency question में दिया गया है, जह आपे question mark अक्ता उसको हम Y मान लिए, okay, तो ऐसा करते हुए हमें, N की वैली नमबर्स, टूटल नमबर्स में हुए है, 74 plus Y, Y को हम as it is लिख देंगे, F और X का multiply करने पे हमें F X मिल जाएगा, okay, और F X का टूटल करने पे समेशन F X की वैली हमें मिल जाएगी जोगी है, Q की question में दिया हुए है, bar X is equal to 47.9, और bar X का formula होता है, summation F X divided by N, bar X की वैली दी जाए है, 47.95 और summation F X का value हम पुट कर देंगे, summation F X की जागा पे है और N की वैली पुट कर देंगे, तो इकना solve करने पे है, आजाएगा, 3108, 70 plus 62.55, divide by N की वैली है, 74 plus Y, और भी 74 plus 5 को हम लोग equal के opposite side में जाएगे, ले जाएगे तो ये divide हो रहा है, तो ये multiply हो जाएगा, okay, multiply हो जाने के बाद आजाएगा answer, 3548.3 plus 47.95 Y is equal to 3170 plus 62.55, अब क्या करेंगे हम लोग, 62.55 में माइनस कर देंगे 47.95 Y, तो ऐसा करते हुए हमें, Y की वैली निकल जाएगे, जो की हो जाएगा, 36. ये answer है, question number 15 का, question number 18, the average salary of all workers of a company was rupees 3000, the average salary of men was rupees 3200 and that of women was 2200, find the percentage of men and women in the company, हमें क्या करना है, जो पूरी company के workers का average salary दिया हुआ है 3000, और men's की salary है 3200 and women's की salary है 2200, हमें इनका percentage निकलना है, let's take men's x, to men को माना की हमने men को x ले लिया और women को y ले लिया, okay, now 3200 x plus 2200 y, x है में और y है लोमन, or divide by x plus y, एनकी x, men's or women's को ले लिया, हुआ है 13,000 3000 ओके इसको हम लोग X plus Y को हम लोग एक वल के दूसरे साइट पे लो जाएंगे तो यहां पर यह दिवाइड गर है तो इधर जायके मल्टिप्लाइ हो जाएगा तो यह हो जाएगा 3200 X plus 2200 Y is equal to 3000 X plus 3000 Y अब क्या करेंगे हम लोग X को X से मैनस करेंगे Y को Y से मैनस करेंगे 3200 X minus 3000 X is equal to 33000 Y minus 2200 Y is equal to 3200 X में 3000 minus करेंगे 30 100 minus करेंगे तो आजागा 200 X और 3000 Y में 2200 Y minus करेंगे तो यह आजागा 800 Y अब X by Y is equal to 800 divided by 20 100 याने कि यह हो गया X का पसेंट निकल के आगिया 80% और Y का पसेंट निकल के आगिया 20% 20 100 युट और्क पसेंट आगिया थे यह हो बनागा झाके रागिया थे